दुस्तों एक सवाल हमेशाँ उटता है कि पता नहीं क्यों? है ना? अब किसी भी विशेर पर बात कीजेगा तो आपके जहन में भी ये बात निकलेगी, पता नहीं क्यों? खाने को साधा डाल रोटी होती थी, लेकशन फिर भी किसी को खोन की कमी नहीं होती थी, पता नहीं क्यों? स्कूल में अध्यपा खूब कान खीचते थे, डंडों से विटाई होती थी, लेकिन कोई बच्चा स्कूल में, डिप्रेशन के कारण आतमत्या नहीं करता था. पता नहीं क्यों? बचपन में महंगे खिलोने नहीं मिलते थे, लेकिन हर खेल बहुत आननदित करता था. पता नहीं क्यों? घर कच्य होते थे, कमरे कम होते थे, लेकिन माता, पिता कभी रधा श्रम नहीं जाते थे. पता नहीं क्यों? घर में गाई की, कुत्ते की, अतिथी की, महमानों की रोटियां बनती थी. फिर भी घर का बजट संतोलित रहता था आज सिर्फ अपने परिवार की रोटी महंगी हो गई पता नहीं क्यों महिलाओं के लिए कोई जिम या कसरत के लिए विशेश सादर नहीं थे फिर भी महिलाओं पून रूप से समपून रूप से स्वस्थ रहती थी पता नहीं क्यों भाई भाई में भाई भेहनों में अनेक बार खूब जगड़ा होता था आपस में कोटाई तक हो जाती थी परन्तों आपस में मन मुटाओ कभी नहीं होता था पता नहीं क्यों परिवार बहुत बड़े होते थे पड़ोसियों के बच्चे भी दिन भर खिलते थे फिर भी घरों में ही शादियां होती थी पता नहीं क्यों मता पिता थोड़ी सी बात पर थपड़ मार देते थे लेकिन उनका मान सम्मान कभी कम नहीं होता था पता नहीं ऐसे अनेक क्यों क्यों के सवाल दिल में उठ रहे हैं आप सभी तक इस क्यों को पहुँचाने की कोशिश कीजिए शायद फिर से पहले जैसा सौहादर पून वातावरन आप सिप्रेम एक्ता का माहौल बने एक एक क्या रहा होते हैं अपना ख्याल रखिएगा